तो welcome guys, दोस्तों नमस्कार। आज हम लोग बात करने वाले हैं B A semester five hindi honours का अभी अभी एग्जाम हुआ है। चलिए देखते हैं किस टाइप का पेपर आया है, एनालाइज करते हैं। और इन the future जब आप देने वाले होंगे चौबीस पच्चीस छब्बीस जब भी, तो इसी टाइप के प्रश्नों का सामना करना पड़ेगा आपको भी। तो आइए देखते हैं, ठीक। तो देखिए, hindi honours core paper आपका रहेगा ग्यारह बोल सकते हैं, ठीक। core paper ग्यारह hindi honours, इसे आप semester 5 का पहला पेपर भी बोल सकते हैं, semester 5 का पहला पेपर या core paper ग्यारह, जो बोलना चाहें। तो समय तीन घंटे दिए जाते हैं हर बार की तरह इसमें भी। और आइए देखते हैं, तो यहाँ पे कुछ विशेष इन्फॉर्मेशन नहीं दिया गया है कि किस टाइप को लिखना है। बता दूं कि कुल तीन प्रश्न हैं, टोटल तीन प्रश्न हैं पूरे के पूरे पेपर में, और तीन पेपर में ही आपको अस्सी नंबर का आंसर देना है। सबसे पहले देखिए, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दें, ठीक। आंसर इन टू क्वेश्चन, और दोनों प्रश्न आपके बीस बीस नंबर के हैं, बीस दूना चालीस नंबर, बीस अंक का एक प्रश्न, दो अंक उत्तर देंगे चालीस नंबर हो जाएगा। और बीस अंकों के प्रश्नों का उत्तर आपको दो पेज में देना है। दो पेज बोले तो दो खड़ा पन्ना, ठीक। दो खड़ा पन्ना, एक खड़ा पन्ना में दो साइड होता है, एक साइड दो साइड, एक खड़ा पन्ना में दो पेज, तो दो खड़ा पन्ना में उत्तर देना है आपको बीस अंकों का। उससे ज़्यादा दीजिएगा तो फिर आपका समय की बचत नहीं कर पाएंगे और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आप बाकी आपके छूट जाएंगे, इसलिए ज़्यादा मत लिखिएगा। तो पहला है आपका हिंदी आलोचना की परिभाषा और उसके स्वरूप का विश्लेषण करें। तो कुछ काम आ गया था, तो क्वेश्चन क्या था हमारा प्रश्न, पहला प्रश्न कि आपको दो का ही आंसर लिखना है, जिसमें पहला है कि हिंदी आलोचना की परिभाषा दें, दूसरा उसके स्वरूप का विश्लेषण करना है। ख नंबर है आपका समालोचक के रूप में आचार्य शुक्ल के योगदान का वर्णन करें, कि आचार्य जो शुक्ल थे उनका क्या योगदान है समालोचन के रूप में, ठीक, समान आलोचना करना है। ग नंबर है आपका मनोविश्लेषणवादी आलोचना से आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषताओं पर प्रकाश डालें। ग नंबर है आपका सैद्धांतिक आलोचना क्या है, इसके स्वरूप और महत्व पर अपने विचार प्रस्तुत करें। तो सैद्धांतिक आलोचना क्या है, इसके स्वरूप और महत्व के बारे में बताना है। तो ये थे आपके प्रश्न संख्या वन के चार प्रश्न, चार में से दो का ही आंसर लिखना है। अब आता है प्रश्न संख्या दो। प्रश्न संख्या दो क्वेश्चन नंबर टू, इसमें बोला जा रहा है कि किन्हीं दो लघु उत्तरीय प्रश्नों के उत्तर दें और दस अंकों के दो प्रश्नों के उत्तर दीजिएगा, बीस नंबर हो जाएंगे, चालीस और बीस साठ नंबर। तो दस अंकों के दो प्रश्न को उत्तर देना है और दस अंकों के प्रश्नों का उत्तर आपको एक पेज में देना है। एक पेज बोले तो एक खड़ा पन्ना, इसमें ये साइड भी आएगा और ये साइड भी इंक्लूडेड होगा, ठीक। तो यहाँ पे देखते हैं पहला ही अपना, हाँ तो पहला प्रश्न आ जाता है कि आलोचक के रूप में रामविलास शर्मा का परिचय दें। आलोचक मतलब कि ये जो दूसरों की कमियां निकालते हैं, ठीक ना। तो ये रामविलास शर्मा जी किस टाइप से निकालते हैं वो आपको बताना है आलोचक के रूप में।
ख नंबर है आपका ऐतिहासिक आलोचना क्या है, संक्षेप में लिखें। हिस्टोरिकल क्रिटिकलिज्म बोल सकते हैं आप इसको इंग्लिश में, ठीक ना। तो हिस्टोरिकल क्रिटिकलिज्म क्या है उसको संक्षेप में बताना है। संक्षेप मतलब छोटा में ही बताना है, दस अंकों का ही किन्हीं दो का ही उत्तर देना है। ग नंबर है समालोचना के क्षेत्र में शिवदान सिंह चौहान, शिवदान सिंह चौहान का योगदान का वर्णन करना है। समालोचना के क्षेत्र में शिवदान सिंह चौहान का योगदान क्या क्या है वो आपको बताना है। ग नंबर है हिंदी आलोचना की प्रमुख विशेषताएं लिखें। हिंदी आलोचना की कौन कौन सी प्रमुख विशेषताएं होती हैं वो आपको बताना है। नेक्स्ट है आपका निम्नांकित वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर दें। अब आपके आ जाते हैं प्रश्न संख्या तीन और इसमें दो अंकों वाले दस प्रश्न। कितने? दो अंकों वाले दस प्रश्न के उत्तर देने हैं, बीस नंबर। फाइनली आपका अस्सी नंबर कंप्लीट हो जाएगा। और इसमें चार ऑप्शन दिए जाएंगे, आपको एक सही का टिक लगाना है। पहला है आचार्य शुक्ल मूलतः क्या थे? कहानीकार थे, नाटककार थे, आलोचक थे या इनमें से कोई नहीं? तो आचार्य शुक्ल अभी हम लोगों ने पढ़ा आलोचक थे, ऑप्शन थ्री हो जाएगा। देखिए मेरा hindi honours नहीं है भाई, मैं केवल दोस्तों से ले लेकर के एग्जाम होता है तो आपको दे देता हूँ, ताकि मुझे भी कुछ खर्चे आ जाते हैं अर्निंग यूट्यूब से और आप लोग का भी हेल्प हो जाता है, ठीक दोस्त। तो ख नंबर है चंद्रधर शर्मा गुलेरी मुख्य रूप से क्या थे? चंद्रधर शर्मा गुलेरी मुख्य रूप से क्या थे? आलोचक थे, कहानीकार थे, निबंधकार थे या कवि थे? आंसर स्वयं देख लीजिएगा। ग नंबर है आपका समालोचक पत्र के संस्थापक कौन है? आपको नाम बताना है समालोचक पत्र के संस्थापक का। नेक्स्ट है आपका ग, हिंदी प्रदीप के लेखक कौन है? हिंदी प्रदीप के लेखक कौन है? लेखक का नाम बताना है। अंगा नंबर है सूरदास की काव्य प्रतिभा को सर्वप्रथम किस समालोचक ने महत्व दिया? ये चीज आपको बताना है। नेक्स्ट है आपका हिंदी साहित्य का इतिहास, सॉरी हिंदी साहित्य का इतिहास किसकी रचना है, ये आपको बताना है। यहाँ पे इनको कौन इन्वर्टेड कॉमा देना चाहिए, लेकिन नहीं दिया, गलती किया यूनिवर्सिटी वालों ने। हिंदी साहित्य का इतिहास ये जो है किसने लिखा है? छह नंबर है आपका मार्क्सवादी समीक्षक एवं शोधपरक समीक्षक के रूप में चर्चित एवं आलोचक का नाम बताएं। ज नंबर है शुक्ल पूर्व हिंदी के दो आलोचकों के नाम बताएं। और झ नंबर है आपका नामवर सिंह किस प्रकार के समालोचक हैं, आपको बताना है कि किस टाइप के समालोचक हैं, उनका टाइप बताना है।
और यह नंबर है दसवां प्रश्न, रामविलास शर्मा द्वारा लिखित किसी एक समालोचना पुस्तक का नाम बताएं। तो जितने भी लिखे उनमें से किसी एक पुस्तक का नाम बताना है। तो ये था आपका B A semester five hindi honours वालों के लिए core paper ग्यारह या semester 5 का पहला पेपर आप बोल सकते हैं। अच्छा, बहुत से लोगों का कमेंट होता है कि भाई दोस्त ये किस यूनिवर्सिटी का पेपर है। दोस्तों आपका विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी कुछ भी हो, ऑलमोस्ट भारत के लगभग सभी यूनिवर्सिटियों का question paper सेम होता है अगर आप गवर्नमेंट से करते हैं तो, ठीक ना। बाद बाकी डिफरेंट कुछ नहीं होता है, एटी परसेंट लगभग लगभग सेम ही होता है, ठीक ना। तो आप क्वेश्चन का देख लीजिए कि लेवल क्या है आपका, और बाकी आप एग्जाम दे सकते हैं। सेमेस्टर एक ही होना चाहिए, सब्जेक्ट एक ही होना चाहिए, आपका क्वेश्चन मैच कर जाएगा। And thank you for watching this video, bye bye. अगर आपको किसी अदर सब्जेक्ट का प्रीवियस ईयर question paper देखना हो तो आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं, प्ले लिस्ट में जाइए या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। कुछ भी दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट कीजिएगा। And thank you for watching this video. अब आप semester 5 में पहुंच चुके हैं, अगर आप बॉयज़ हैं तो आप अपना खर्चा स्वयं उठाने की कोशिश कीजिए। इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। बेस्ट ऑफ लक, एग्जाम में एक भी प्रश्न मत छोड़ना। Thank you.